धरती और आकाश के रहस्यों को जानने के बाद भारत अब गहरे समुद्र के पानी छिप में छिपे रहस्यों से पर्दा उठाने के लिए काफ़ी प्रयास कर रहा है। मेगा महासागर मिशन समुद्रयान के तहत राष्ट्र का लक्ष्य गहरे समुद्र में विभिन्न गहरे पानी के अध्ययन के लिए विशेषज्ञों की एक टीम को गहरे समुद्र में भेजना है। भारत का पहला मानव युक्त महासागर मिशन पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय यानी एम ओ ई एस द्वारा शुरू किया गया था। मिशन के हिस्से के रूप में गहरे समुद्र की खोज के लिए वैज्ञानिक सेंसर और उपकरणों के लिए एक सूट के साथ समुद्र में 6000 मीटर की पानी की गहराई तक तीन मनुष्यों को ले जाने के लिए मत्स्य 6000 नामक एक स्वचालित मानव पनडुब्बी विकसित की जा रही है। मानव युक्त सबमर्सिबल वैज्ञानिक कर्मियों को प्रत्यक्ष हस्तक्षेप से गहरे समुद्र के अस्पष्टीकृत क्षेत्रों को देखने और समझने की अनुमति देगा। इसके अलावा यह गहरे समुद्र में मानव रेटेड वाहन विकास की क्षमता को बढ़ाएगा। राज्य मंत्री आईसीएम पृथ्वी विज्ञान और एम ओ विज्ञान और प्रौद्योगिकी डॉक्टर राजेंद्र सिंह ने राज्यसभा में एक लिखित उत्तर में कहा। लिखित उत्तर में आगे कहा गया है कि एम ओ ई एस के तहत एक स्वायत्त संस्थान National Institute of Ocean Technology N I O T ने 6000 मीटर की गहराई वाले रिमोटली ऑपरेटेड व्हीकल आरओवी और कई अन्य पानी के नीचे के उपकरणों को विकसित किया है। एनआईओटी द्वारा पानी के नीचे की खोज के लिए अन्य अत्याधुनिक उपकरणों में गहरे समुद्र की खोज के लिए ऑटोनॉमस कोरिंग सिस्टम एसीएस, स्वायत्त अंडर वाटर व्हीकल एयूवी और deep sea mining system DSM शामिल हैं। इसी मिशन समुद्रयान के साथ भारत एलीट ग्रुप में शामिल हो गया। अक्टूबर 2021 में अद्वितीय महासागर मिशन समुद्रयान के लॉन्च के साथ भारत संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, जापान, फ्रांस और चीन जैसे देशों के विशिष्ट क्लब में शामिल हो गया, जिसके पास उप गतिविधियों को करने के लिए विशिष्ट तकनीक और वाहन है। समुद्री अन्वेषण पहले पहल की शुरुआत करते हुए केंद्रीय राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने उल्लेख किया, यह विशिष्ट तकनीक पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय एम ओ ई एस को पॉलीमेटेलिक manganese nodules, gas hydrates, hydro जैसी निर्जीव संसाधनों को गहरे समुद्र में खोज करने में मदद करेगी। थर्मल सल्फाइड और कोबाल्ट क्रस्ट 1000 और 5500 मीटर के बीच की गहराई पर स्थित है। केंद्रीय मंत्री ने कहा कि मानव युक्त सबमर्सिबल मत्स्य 6000 का प्रारंभिक डिज़ाइन पूरा हो गया है और इसरो, आईआईटीएम और डीआरडीओ सहित विभिन्न संगठनों के साथ इस पहल का समर्थन करने के लिए वाहन का निर्माण शुरू कर दिया गया। मत्स्य 6000 का गूढ़ रहस्य क्या है जानते हैं? अत्याधुनिक सबमर्सिबल वाहन है ये। स्वदेशी रूप से विकसित मत्स्य 6000 मानव युक्त सबमर्सिबल वाहन है। यह गहरे समुद्र की खोज करने में पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय की सुविधा प्रदान करेगा। समुद्री वाहन के 500 मीटर रेटेड उथले पानी संस्करण का समुद्री परीक्षण 2022 की अंतिम तिमाही में होने की उम्मीद थी और पनडुब्बी 2024 की दूसरी तिमाही तक परीक्षण के लिए तैयार हो जाएगी। इसके अलावा अधिक कुशल, विश्वसनीय और सुरक्षित मानव पनडुब्बी विकसित करने के लिए धातु विज्ञान, ऊर्जा भंडारण, पानी के नीचे नेविगेशन और विनिर्माण सुविधाओं जैसी प्रौद्योगिकियों को आगे बढ़ाने पर काम चल रहा है। अंडर व्हीकल टेक्नोलॉजी क्यों महत्वपूर्ण है? पानी के नीचे के वाहन उच्च रेजोल्यूशन बाथीमेट्री, जैव विविधता मूल्यांकन, भूवैज्ञानिक अवलोकन, खोज गतिविधियों, बचाव अभियान और इंजीनियरिंग सहायता जैसी उप गतिविधियों को पूरा करने के लिए आवश्यक है। बेहतर युद्धाभ्यास और उत्कृष्ट दृष्टि प्रणालियों के साथ मानव रहित पानी के नीचे के वाहन शोधकर्ताओं के लिए प्रत्यक्ष भौतिक उपस्थिति का अनुभव करने और बेहतर हस्तक्षेप क्षमता प्राप्त करने के लिए वफादार साथी बन जाते हैं। उन्नत समुद्री प्रौद्योगिकियों के साथ हाल ही में चीन द्वारा 2020 में विकसित किए गए फेंडोजे मानव पनडुब्बी ने 11,000 मीटर पानी की गहराई को छू लिया, जो आज तक का सबसे गहरा है। भारत सरकार ने पृथ्वी विज्ञान मंत्रालय के तत्वावधान में डीप ओशन मिशन को लागू करने के लिए 500 करोड़ रुपए का बजट मंजूर किया था। पाँच साल की अवधि के लिए चार हजार सतहत्तर करोड़, तीन वर्षों यानी 2021 से 2024 के लिए पहले चरण की अनुमानित लागत 2823.4 करोड़ रुपए होगी। डीप ओशन मिशन भारत सरकार की नीली अर्थव्यवस्था पहलों को समर्थन करने के लिए एक मिशन मोड परियोजना होगी। गहरे समुद्र की प्रौद्योगिकी के विकास पर जोर देने के साथ गहरे समुद्र में खनन, गहरे समुद्र के खनिज संसाधनों की खोज और समुद्री जैव विविधता के लिए प्रौद्योगिकियों के साथ साथ 6000 मीटर पानी की गहराई के लिए मानवयुक्त सबमर सबमर्सिबल का विकास शामिल है। महासागर जो दुनिया के 70 प्रतिशत हिस्से को कवर करते हैं, हमारे जीवन का एक महत्वपूर्ण हिस्सा बने हुए हैं। गहरे महासागर का लगभग पचानवे प्रतिशत भाग अज्ञात है। भारत के लिए इसके तीन किनारे महासागरों से घिरे हैं और तटीय क्षेत्रों और तटीय क्षेत्रों में रहने वाली देश की लगभग 30 प्रतिशत आबादी एक प्रमुख आर्थिक कारक है। यह मत्स्य पालन और जलीय कृषि, पर्यटन, आजीविका और नीला व्यापार का समर्थन करता है। भारत के लिए एक अनूठी समुद्री स्थिति है। 7,517 किलोमीटर लंबी तट रेखा जो नौ तटीय राज्यों और एक द्वीपों का घर है। भारत सरकार का न्यू इंडिया का दृष्टिकोण विकास के 10 प्रमुख आयामों में से एक के रूप में नीली अर्थव्यवस्था पर प्रकाश डालता है। वीडियो कैसा लगा? Please like, share and comment. धन्यवाद।